हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A K I T solution में। तो स्टूडेंट्स, आज हम एक बार फिर से ट्रिपल सी का एग्जामिनेशन सीरीज लेके आए हैं और ये जो एग्जामिनेशन सीरीज है वो है सितंबर दो हज़ार बाईस के लिए। यानी अगर आप जो है ट्रिपल सी का एग्जाम देने जा रहे हैं सितंबर दो हज़ार बाईस में और जो आपका शेड्यूल है वह शेड्यूल आपका है चौदह तारीख से लेकर के बीस तारीख तक। अगर आप जो है चौदह से लेकर के बीस के बीच में एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उसका मैं यहाँ पे सीरीज शुरू करने जा रहा हूँ। इस सीरीज के साथ आप लोग जुड़िए, जिसमें आपको ढेर सारे क्वेश्चंस जो है हम अलग अलग सीरीज में लेके आ रहे हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन बैंक पे। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन बैंक को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे हम आ गए हैं अपने क्वेश्चन बैंक पे। तो अब देखिए जो है चलते हैं अपने अगले वाली स्लाइड पे और देखते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चंस पहला है वो कौन सा क्वेश्चंस है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है कि in LibreOffice Writer in line spacing which option is not available, यानी लिब्रे ऑफिस राइटर में लाइन स्पेसिंग में कौन सा ऑप्शन उपलब्ध नहीं होता। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा यहाँ से लाइन, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पर ये है दूसरा। इसमें देखिए क्या कह रहा है कि the rate of transfer of data in LAN is, यानी लैन में डेटा ट्रांसफर का रेट क्या होता है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेगाबिट्स पर सेकेंड। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या आपके स्क्रीन पर, इसमें कह रहा है कि the minimum number of rows and columns in LibreOffice Writer, यानी लिब्रे ऑफिस राइटर में मिनिमम रो और मिनिमम कॉलम कितने हो सकते हैं टेबल बनाते वक्त। तो यहाँ पे इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वन एंड वन, यानी एक कॉलम और एक रो। नेक्स्ट अगले पे चलते हैं क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है, कह रहा है कि shortcut key of LibreOffice Writer to edit view is F four, यानी एडिट व्यू की जो शॉर्टकट की होती है वो एफ फोर होती है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा फॉल्स। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या आपकी स्क्रीन पर, इसमें देखिए कह रहा है कि which of these are fairly secure online payment service. तो इनमें से कह रहा है कि ऑनलाइन पेमेंट सर्विस जो है कम सिक्योर कौन सी है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा सेकंड वाला, e post me and post. Next अगले क्वेश्चन पे अगर चला जाए तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है, कह रहा है इसमें कि process information in the current cell can be obtained by using. तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा पी एस, यानी थर्ड वाला।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर कि where do you store your crypto currency, यानी क्रिप्टो करेंसी जो है वो कहाँ पे आप स्टोर करोगे, तो इसका जो आंसर हो जाता है ई वैलेट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर, कह रहा है कि from where can we set the timing for each object. इसका जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पे स्लाइड शो स्लाइड ट्रांजिशन। तो यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर यह है, what are symbols used to identify items in a list. तो वह कौन सा आइटम्स है या वो सिंबल है जो आइटम में लिस्ट को आइडेंटिफाई करता है, उसको बोलते हैं बुलेट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन। देखिए अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है ये है टेन नंबर का, कह रहा है कि transit time and response time measure the network of. तो यहाँ पे ट्रांजिट टाइम और रिस्पॉन्स टाइम जो होती है वो नेटवर्क में क्या मेजर करती है, तो वो नेटवर्क में जो मेजर करती है वो परफॉर्मेंस को करती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर, a name और number used to identify a storage location is called. तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा एन एड्रेस। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है, कह रहा कि which of the following is the type of fingerprint to perform sniffing. तो यहाँ पे किस प्रकार का आपका फिंगरप्रिंट इसमें होता है जो स्निफिंग को परफॉर्म करता है, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पैसिव स्टेक। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या करा आपके स्क्रीन पर, when you hide a slide it remains in your file even though it is hidden when you runs the presentation. तो यहाँ पे आपकी जो स्लाइड होती है आप अगर उसको हाइड कर देते हो तो हाइड की गई जो स्लाइड हो स्लाइडें होती हैं वो आपके प्रेजेंटेशन में रन करेंगी जब आप इसको हिडन किए हो कि नहीं किए हो। तो यहाँ पे इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ट्रू, यानी अगर हमने किसी स्लाइड को रन में के दौरान हाइड कर दिया था तो वो स्लाइड हमारी शो नहीं होती है, वो हाइड ही रहती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, data communication system spanning state, countries और the whole world is. इसका जो आपका आंसर हो जाएगा जो पूरे वर्ल्ड को कवर करता है वो होता है वैन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर, which of these is a chart type in Calc. इनमें से कौन एक चार्ट होता है कैल्क में, इसमें जो आपका हो जाएगा बबल हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर, what is the name of the computer terminal which gives paper print out. यानी पेपर प्रिंट आउट जो होता है वो कौन देता है या उसको क्या कहते हैं उस टर्मिनल को, तो उसको कहते हैं हार्ड कॉपी टर्मिनल।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है सत्रह नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पे ये देखिए कह रहा है कि e banking is synonyms with, जो ई बैंकिंग होती है वो किसमें से रिलेटेड होती है या किससे रिलेटेड होती है, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंटरनेट बैंकिंग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, which option can be used to set custom timings for slide in a presentation. यानी आप जो है स्लाइड में कस्टम टाइमिंग डालना चाह रहे हो, स्लाइड में कस्टम टाइमिंग डालने के लिए प्रेजेंटेशन में किसका यूज किया जाता है, तो इसमें जो किया जाता है रिहर्सल का। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर, why end key is used in LibreOffice Writer, यानी लिब्रे ऑफिस राइटर में इंड की का यूज क्यों किया जाता है। तो यहाँ पे जो इंड की होती है उसका यूज हम लोग करते हैं लाइन के लास्ट में पहुंचने के लिए, यानी एंड में पहुंचने के लिए। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा कि the software that enables the user to interact with the content present on a web page. तो यहाँ पे आपका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा ब्राउजर। ठीक है, ब्राउजर ही वह सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है कि LibreOffice Calc not allow you to open multiple panel for a single file at the same time. तो यहाँ पे इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हमारा हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर, input output and processing device grouped together represented. Input output और प्रोसेसिंग डिवाइस जो होती हैं अगर एक साथ मिलती हैं उनको क्या रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पे आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा कंप्यूटर सिस्टम। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपकी स्क्रीन पर कि which program will run first when press the power button in computer, यानी वह कौन सा पहला प्रोग्राम है जब आप रन करता है जो पावर बटन जब आप क्या करते हो प्रेस करते हो। तो यहां से इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, the graphic used as desktop background is, यानी डेस्कटॉप के बैकग्राउंड पर जो ग्राफिक यूज करते हैं उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहा जाता है वॉलपेपर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, what is the use of the hide slide option, यानी हाइड स्लाइड ऑप्शन का यूज क्या होता है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा during the presentation to hide the selected slide. Next अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, what is the most important activity in system hacking. System hacking में मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्टिविटी क्या होती है, तो इसकी जो इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है वो क्रैकिंग पासवर्ड की होती है, यानी पासवर्ड को सबसे पहले तोड़ना होता है।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है कि in LibreOffice Calc what term describe explanatory text attach to a cell, यानी जब किसी सेल में एक्स्ट्रा कोई सेल जो है डिस्क्राइब करने के लिए लिया जाता है या ऐड किया जाता है उसको कहते हैं कमेंट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर कि which command is used to show process hierarchy in tree format, यानी ट्री फॉर्मेट में हायरार्की को शो कराने के लिए किस कमांड का यूज करते हैं। तो यहाँ पे इसका जो आंसर बन जाएगा वो होगा पी एस ट्री। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या करा आपके स्क्रीन पर कि which of the following tools enable you to add to a slide without using the standard place holder, यानी अगर आपको कोई टेक्स्ट ऐड करना है स्लाइड में बिना प्लेस होल्डर के तो आप कैसे ऐड करोगे, किस टूल की मदद से ऐड करोगे, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका टेक्स्ट बॉक्स टूल। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखिए क्या आपके स्क्रीन पर, इसमें कह रहा है कि want a impress photo album slide show the play continuously, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हमारा हो जाएगा लास्ट वाला, ठीक है, use random slide transition. Next अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, which command is use to remove directory in Linux, यानी किस कमांड के माध्यम से डायरेक्टरी को डिलीट किया जाता है लाइनक्स में। तो यहाँ पे इसका जो आपका आंसर बनेगा वो आंसर आपका बन जाएगा R M D I R remove directory. Next अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। तो अगला देखिए क्या कर रहा है, the slide sorter view button automatically sorts the slide alphabetically, यानी जो भी स्लाइडें हैं उनको अल्फाबेटिकली सॉर्ट कर देता है सॉर्टर व्यू। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फॉल्स। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि LibreOffice Calc support pivot table feature, यानी लिब्रे ऑफिस कैल्क जो है वो पाइवट टेबल को सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर बनेगा वो हो जाएगा ट्रू, यानी लिब्रे ऑफिस कैल्क में पाइवट टेबल होती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्या कह रहा है, a company buy a computer to serve as a backup to its main server, this will mainly affected which of the following in the network. ठीक है, तो यहाँ पे नेटवर्क क्या बाधित हो सकता है, तो यहाँ पे आपका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका होगा रिलायबिलिटी, ठीक है ना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि which command is used to change the priority of command as it is run. इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा लास्ट वाला, ठीक है ना, रीनाइज। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, what idea did American Express come up with in दो हज़ार to combat identity theft. यानी अमेरिका में एक लॉ आया है, एक लॉ पास हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसके अंतर्गत जो है होता क्या है कि ऑनलाइन फ्रॉम को, ऑनलाइन जो आपका फ्रॉड वगैरह होता है उसको डिटेक्ट करते हैं सब लोग। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पे वो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अपने स्क्रीन पर। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि what is the shortcut key combination to open go to box, यानी गो टू बॉक्स को ओपन करने की शॉर्टकट की क्या होती है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कंट्रोल शिफ्ट और एफ फाइव। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि what is the purpose of denial of service attack, यानी डेनियल ऑफ सर्विस अटैक का पर्पज क्या होता है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा to overload a system so it no longer operational. Next अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, press F five key to go to slide show view, यानी एफ फाइव प्रेस करने से स्लाइड शो में गो टू होता है, स्लाइड शो ओपन होती है व्यू में। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि when reload option is disabled in LibreOffice Writer, यानी लिब्रे ऑफिस राइटर में रीलोड ऑप्शन कब डिसेबल होता है, तो ये तब डिसेबल होता है जब आपकी फाइल सेव नहीं होती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या करा आपकी स्क्रीन पर कि platform where a writer share his views on individual subject, वह कौन सा प्लेटफॉर्म है जो राइटर जो है अपना कोई इंडिविजुअल जो है मैटर क्या करता है, शेयर करता है किसी सब्जेक्ट पे, तो उसको कहा जाता है ब्लॉग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपकी स्क्रीन पर, in the context of animation what is a trigger, trigger क्या होता है एनिमेशन में। इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा an item on the slide that performs an action when clicked. यानी अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, what type of chart will you use to compare performance of sales of two product, यानी दो प्रोडक्ट के बीच में अगर कंपेयर किया गया है तो उनका सेल्स प्रोडक्ट आपको देखना है कैसा आपका चार्ट बनेगा। तो यहाँ पे आपका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा कॉलम चार्ट का। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। देखिए अगला क्वेश्चन आ गया है, कह रहा है कि which of the following view is not one of the LibreOffice Impress view, इनमें से कौन व्यू लिब्रे ऑफिस व्यू नहीं है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा सॉर्टर व्यू।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर, are senior level corporate employee who have the role and responsibilities of creating and designing secured network और सिक्योरिटी स्ट्रक्चर्स। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा सिक्योरिटी आर्किटेक्चर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि which of the following computer input device used to enable video conference. इनमें से आपका कौन सा ऐसा डिवाइस है इनपुट जो वीडियो कॉन्फ्रेंस के लिए यूज किया जाता है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा वेबकैम। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, the server on the internet is also known as, यानी आपका जो सर्वर होता है इंटरनेट पे उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहा जाता है होस्ट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर, which command is used to display disk consumption of a specific directory. तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा डी ओ, यानी थर्ड वाला। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर, in a LibreOffice Calc the formula that display the result of conditional analysis of data from two sources in the content of C इकतीस, ठीक है, सी इकतीस is greater than एक सौ चालीस then high is displayed, otherwise okay is displayed. तो इसका जो कंडीशन यहाँ पे दिया गया है अलग अलग, पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी कंडीशन सही होगी, तो आपका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ये वाला, ठीक है ना। नेक्स्ट अगला आपका क्वेश्चन अगर देखा जाए तो अगला जो क्वेश्चन है ये आपके स्क्रीन पर कर रहा है एन सिमेट्रिक की और पब्लिक की साइफर यूजेज। तो सिमेट्रिक की और या पब्लिक की जो होती है वो कितना कीज यूज करती है, उतना आपका होता है इसका आंसर दो। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, what type of chart is good for single series of data, यानी सिंगल सीरीज ऑफ डेटा के लिए कौन सा चार्ट सबसे बेस्ट है, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पाई चार्ट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर कि which of the following keyboard is not supported by at command, यानी आपका एट कमांड कौन सपोर्ट नहीं करता, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा हमारा इवनिंग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बात करें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, which option in file pull down menu is used to close a file in LibreOffice Writer, यानी लिब्रे ऑफिस राइटर में फाइल को क्या कर देना है, क्लोज कर देना है, तो इसके लिए किस ऑप्शंस का यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग ऑप्शंस करते हैं क्लोज का।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ जाएं तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि client are the computer that's, यानी क्लाइंट एक कंप्यूटर होता है जो क्या करता है, मेक अ क्वेरी, हमेशा क्वेरी करता है सर्वर से। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ जाएं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, in calc which of these is available while inserting a new column. ठीक है, अगर आप नया कॉलम इंसर्ट करते हो तो इनमें से किस ऑप्शंस के द्वारा आपका नया कॉलम इंसर्ट होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट वाला, इंसर्ट कॉलम आफ्टर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर जाएं तो अगला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर आएगा वो है ये वाला। नेक्स्ट इसमें देखें कह रहा कि which of the following is not best described about industry four point zero, यानी फोर पॉइंट जीरो इंडस्ट्री के बारे में इनमें से कौन सा अच्छा डिस्क्राइब नहीं किया गया, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा प्रिडिक्शन। नेक्स्ट अगर अगले क्वेश्चन की तरफ चले तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि which of the following UCO bank headquarters has announce that it would raise R S दो सौ इकहत्तर crore from Life Insurance Corporation of India. तो यहाँ पे आपका पूछ रहा है हेडक्वार्टर जो है यूको बैंक का कौन सा अनाउंस किया हुआ है, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोलकाता। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि which type of printer is used in P O S machine usually, किस प्रकार का प्रिंटर जो है पॉस मशीन में यूज किया जाता है, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा आपका थर्मल प्रिंटर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपकी स्क्रीन पर कि to add a header और footer to your handout you can use, यानी आपको हेडर और फूटर यूज करना है हैंडआउट में, तो आप क्या यूज करोगे इनमें से, इसका जो आपका आंसर होगा वो हो जाएगा the master handout. Next अगले क्वेश्चन की तरफ जाएं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, which of them is not a option in LibreOffice Writer for character casing, इनमें से कौन सा एक ऑप्शन कैरेक्टर केसिंग का राइटर का नहीं है, तो इसका जो आपका आंसर होगा वो होगा first and last word capital. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि an electronic cheque is one form of what. Electronic cheque जो है वो किस चीज का फॉर्म है, तो यहाँ पे इसका जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा ऑनलाइन बैंकिंग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि when you add a software stack such as an operating system and applications to the service the model shift to which model, तो यहाँ पे इसका जो मॉडल हो जाएगा वो हो जाएगा सास। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है आपके स्क्रीन पर, by using which sub menu LibreOffice accept the donation, इसका जो आपका आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा डोनेट टू लिब्रे ऑफिस।
ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है। इसमें कह रहा है कि control all the main slide control task for your presentation, यानी आपकी सभी स्लाइड में यानी मेन स्लाइड में आपके प्रेजेंटेशन को, आपके टास्क को कौन कंट्रोल करता है। तो यहाँ से इसका जो आपका आंसर बनेगा वो बन जाएगा टास्क पेन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर, यह है आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है the directory S R V contains, यानी एस आर वी जो डायरेक्टरी होती है वो क्या कंटेन करती है। इसका जो आपका आंसर होगा वो हो जाएगा site specific data which served by the system. Next अगर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि master handout is defined by, यानी मास्टर हैंडआउट जो होता है वो क्या डिफाइन करता है या किसके अंतर्गत डिफाइन किया गया है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो होगा लेआउट ऑफ हैंडआउट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि the dev directory contains the, यानी जो देव डायरेक्टरी है वो क्या कंटेन्स करती है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा डिवाइस फाइल्स। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है तो which of the following command is used to know last shutdown reboot date and time. तो यहाँ पे इसका जो आपका आंसर बनेगा वो आंसर बन जाएगा लास्ट रिबूट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि which of the following is not a e wallet app, इनमें से कौन ई वैलेट ऐप नहीं है। इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा माई पेमेंट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर यह है। इसमें कह रहा है कि which of the following is not an example of passive online attack, इनमें से कौन पैसिव ऑनलाइन अटैक नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा फिशिंग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि bingo icon is not created by Libre Office, यानी बिंगो आइकन जो है वो लिब्रे ऑफिस के द्वारा क्रिएट नहीं किया जाता। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फॉल्स। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि आर पी एम, आर पी एम क्या होता है। आर पी एम जो होता है वो रेड हैट पैकेज मैनेजमेंट होता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन जो है आपका क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि what is the default alignment of text cell data, यानी किसी टेक्स्ट सेल डेटा का डिफॉल्ट अलाइनमेंट क्या होता है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेफ्ट साइड। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर, from where can we set the timing for each object, यानी प्रत्येक ऑब्जेक्ट की टाइमिंग अगर आपको सेट करनी है तो इसमें से किस ऑप्शंस का यूज करोगे। तो यहाँ पे इसका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा स्लाइड शो कस्टम ट्रांजिशन।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर कि which command is used to display the operating system name, यानी किस कमांड के माध्यम से ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम जो है वो डिस्प्ले होगा। तो ये हो जाएगा आपका आंसर you name. Next अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर कि the command C H mod सात सौ इकसठ लेटर is equivalent to, इसका जो आपका आंसर होगा वो आंसर हो जाएगा सी एच मोड, ये वाला आंसर सेकेंड वाला। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि what command is used with V I editor to append text at end of line, यानी आपको एडिटर में यानी we I editor में किसी टेक्स्ट को क्या करना है, अपेंड करना है लाइन के एंड में। इसमें आप किस कमांड के माध्यम से उसको कर पाओगे, तो इसका जो आपका आंसर है वो हो जाएगा कैपिटल ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, a step taken by M E A full form, ठीक है ना। इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा पासपोर्ट सेवा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर कि you can not change the position of the slide image on the hand out master. आप हैंड आउट मास्टर से किसी इमेज की पोजीशन जो है चेंज नहीं कर पाओगे, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ देखें तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर कि what will the result of floor एक सौ उनतीस कामा उन्नीस, तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा एक सौ चौदह, ठीक है। नेक्स्ट अगर आगे बढ़े अगली स्लाइड पर तो यहाँ पे आपकी अगली स्लाइड जो है एंड हो गई, यानी आपका जो अस्सी क्वेश्चंस का सीरीज था वह अस्सी क्वेश्चंस की सीरीज अब समाप्त हो गई है। तो स्टूडेंट्स ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो थी जो ट्रिपल सी के सितंबर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई गई थी। तो अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को अपने रिलेटिव के साथ, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।